जी मुद्दा आज भी वही है नियोजन निती चुकि राज जी में सबसे अगर गंभीर मामला है सिरियस मामला है तो वह है नियोजन निती और आप तमाम मीडिया बंदू को सबसे पहले तो बहुत बहुत धन्यवाद अभार कि नियोजन निती का हम लोग कांदोलन को सूरू से सरकार तक पहुँचाने में कदम से कदम और कंधा से कंधा मिला के साथ दे रहे हैं लेकिन बरतमान इस्थिति और परिस्थिति में आप लोग देख रहे हैं कि जहरकन के तमाम चीजें अपने गती के अनुरूप, अपने गती के दर से चल रही है, चाहे जो अगर हम आज जिन्दा है तो हम अक्सिजन ले रहें, ये एकजाम, इस्कूल, कॉलेज, परब, तेवहार, कुछ दिन पहले कलेंडर भी बदले, 2022-23 आया, तमाम चीजे चल रही है, अगर रुकी हुई है कोई चीज, तो वह एक मात्र, वह है नियुक्ति की परक्रिया, नौकरी, और इस मामले पे, ना पक्ष, ना विपक्ष, कोई भी घंबिर नहीं है, कोई भी सिरियस नहीं है, एक तरफ, सत्ता पक्ष, जो है कि, हौली के मोके पर जाल किर्तन ताल बजा रहे हैं, दूसरी तर राख में उल्लू बैठे हो, अन्जाम गुलिस्ता क्या होगा, तो राज का भविस्त क्या होगा, इस से कर सकते हैं कि, पक्ष, बिपक्ष, सब कोई मिल करके, इस राज के नौजवानों को दुख तकलिप को ले करके, कोई भी बात नहीं कर रहे हैं, तो हमारा जिस परकार स चात्रों का अंधोलन सड़क से लेकर, सदन से लेकर, सभाक माईधम से हर तरीके से कर रहे हैं, लेकिन ही सरकार अभी तक सिरियस नहीं रहने के कारण, और एक फरजी रिकोडेट कॉल सर्वे का हवाला देते हुए 60-40 नियोजन निति ला रही है, जो इस राज के लिए दु अपनी टाइप से हुआ, नियोजन निति के मामले पर कहीं भी नहीं छोड़ेंगे, और ये राज के छात्र, या तो पूरे दुनिया के जो छात्र होते हैं, वो एक दीपक की तर होते हैं, जो दुनिया को परकास देते हैं, अपने राजिस जुडी हर ताजा खबरों के लि अपने जयूजे परकास दो een के मामले हैं, एक दीपक कीपक के डिपक के झात्र, यार कदेते हैं, जो दुनिया का तरुनिया की राजाबे टूंरा वे परकास बाले प्यूच है?